नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का नेमिलोजी भाई नेहा चैनल में यदि आज आप मेरे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजेगा साथ ही आप सभी मुझे इंस्टाग्राम और फेस दूपर भी फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है और आप सभी अपने सवाल मुझे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं यदि आप भी किसी नाम की वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप मुझे नाम मेल कर सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं दोस्तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जन्वरी महामे जन्मे लोगों के बारे में इसकी रिक्वेस्ट पूर्णिमा यादर जी ने की है, तो चलिए फिर शुरू करते हैं, जोतिस सास्त के मुताबिक हर इंसान का जन्म एक तै समय, महीने और साल में होता है, हर महीने और दिन की एक अलग खासियत या प्रकरती होती है, और इसी के अधार पर उस इंसान की खूवी, शोक, अच्छाई, बुराई और उसका स्वभाव तै होता है, जोतिस सास्त के अनुसार, व्यक्ति के जन्म की तीठी और महा के अनुसार उसके गुण दोश होते हैं, ये बात आपको जानकर हैराने होगी कि जिस महा में आप पैदा होते हैं, उसके अनुसार आपके गुण, व्यक्तित, दोश और भविश्य तै होता है, इसलिए हम अब आज जन्वरी महा में पैदा हुए जातकों के बारे में बताएंगे, जानिये कैसे होते हैं जन्वरी महा में जन्वें जातक, यदि आपका जन्व किसी भी साल के जन्वरी महा में हुआ है, तो एस्ट्रोलोजी कहती है कि आप बहुत आकरशक और प्रोफेशनल हैं, भागे का चम्गीला सितारा हमेशा आपके साथ कलता है, आप अपने गम कभी किसी को नहीं बताते यही वज़े है कि दुनिया एक खुसमिजाल ज्वेक्ती के रूप में आपको जानती है, आप महनत में नहीं बलकि कड़ी महनत में विश्वास रखते हैं, काम और करियर को लेकर आप में एक तरह की दिवानगी पाई जाती है, आप बहुत संसकारी और आदर्श बच्चे की रूप में समाज पर अपने चाथ छोड़ती हैं, आपको नहीं पता होगा लेकिन कई लोगों के लिए आप प्रेड़ना श्रोथ होते हैं, आप एक बहुत साफ सुत्री और गरिमा में छवी वाले होते हैं, जनवरी के जातक अपने काम पर खुद ही बारीग नजर रखते हैं, वाने की देवी आप पर विशेश पिरसन होती हैं, जनवरी में पैदा हुए लोग पैदाईशी लीडर होते हैं और नेतरित्व करने के लिए हमेशा आगे खड़े रहते हैं, ये लोग करिश्माई व्यक्तित्व के मालिक होते हैं और किसी पे भी एक बार में अपनी चाप छोड़ने में सफल रहते हैं, यही कारण है कि आप लोगों को अपनी पर्सनेल्टी से बहुत ज़्यादा इंप्रेस कर देते हैं, जनवरी में जनमे जाता खुसमिजाज होते हैं, इसलिए इने लोगों में खुशियां बातना और खुशियां बटोरना दोनों अच्छा लगता है, कई लोग आपको पसंद नहीं करते क्योंकि ये लोग अपने फैसले खुद लेते हैं, और फैसले लेने में किसी की राय नहीं लेते, एवं बिना टाइम लगाए तुरांत अपने फैसले ले लेते हैं, कठीन से कठीन कार्य में जिसमें सभी अपने हाथ खड़ा कर देते हैं, उस काम को भी ये लोग पलक जपकते ही कर दिखाते हैं, मतलग जो काम कोई नहीं कर पाता, वो यह लोग बहुत असानी से कर दिखाते हैं, जन्वरी महा में जन्मे लोग खुट को इतना maintain करके रखते हैं कि इनको देखने से इनकी उम्र का पता लगाना मुश्किल हो जाता है जन्वरी के महीने में जन्मी महिलाएं काफी stylish होती हैं और उन्हें fashion की अच्छी समझ होती है इसलिए ये महिलाएं बहुत ही smart दिखती हैं एक बार अगर ये जातक प्यार में पड़े तो उसको निभाने में कोई कसन नहीं छोड़ते इसलिए ये लोग romance में भी अवल होते हैं जन्वरी में पैदा हुए जातक कभी कभी जिद्धी, महत्वा कांशी और गंभीर होते हैं करियर की बात करें तो इनका भविश्य काफी उज्वल होता है क्योंकि ये लोग बहुत महनती होते हैं इसलिए ये अपनी महनत के दम पर हर छेत्र में अपना परचम लहरा सकते हैं इसके साथ ही किसमत की भी धनी होते हैं जन्वरी महा में पैदा हुए लोग बातों के बहुत बड़ी जादुगर होते हैं सामने वाले से काम निकलवाने में आप से ज़्यादा कोई माहिर नहीं हो सकता है कई बार सामने वाले की पूरी बात सुने भी नहीं रियक्ट कर देते हैं किसी के लिए दिल में भेदभाव नहीं रखते हैं पूरी तरह से दिल के साफ होते हैं जन्वरी में पैदा हुए जातकों में उपर वाले पर पूरी आस्ता होती है जन्वरी के महीने में जन्मी महिलाएं काफी स्टाइलिश होती है और उन्हें फैशन की अच्छी समझ होती है इसलिए ये महिलाएं बहुत ही स्मार दिखती है एक बार अगर ये जातक प्यार में पड़े तो उसको निभाने में कोई कसर नहीं छोड़ती है इसलिए ये लोग रुमेंस में भी अवल होते है जन्वरी में पैदा हुए जातक कभी-कभी जिद्धी कंभीर और महत्वकांशी होते हैं करियर की बात करें तो इनका भविशे काफी उज्वल होता है क्योंकि ये लोग बहुत महनती होते हैं और अपनी महनत के दम पर हर छेतर में ये अपना परचम लहरा सकते हैं इसके साथ ही किसमत के भी धनी होते हैं जन्वरी महा में पैदव हुए लोग इन ज्यातकों को पता भी नहीं होता है कि बहुत से लोगों के लिए ये प्रय नश्रोथ होते हैं कई बार सांदे माले की पूरी बात सुने बिना ही रियक्ट कर देते हैं किसी के लिए दिल में भेटभाव नहीं रखते हैं पूरी तरह से दिल के साफ होते हैं जनवरी में पैदा हुए जातकों में उपर वाले पर पूरी आस्ता होती है ऐसे जातकों के लिए एक सला होती है कि इने अपने थोड़े से स्वार के स्वभाव पर कंट्रोल करना चाहिए कभी कभी दूसरे की नजरिये से भी दुनिया देखें दोस्तों को बेवकूफ समझने की प्रवर्ति का त्याग करें किसी का भरोसा ना तोड़ें भागे का सितारा हमेशा आपके साथ है उसे सही वक्त पर पहचानें जनवरी महा में पैदा हुए लोग कड़ी मैनत करने में यकीन रखते हैं इनके लिए काम और करियर बहुत महत्व रखता है ये शौर्टकट अपनानी की बजाए सही दिशा में परिश्रम करना पसंद करते हैं इस महा में पैदा हुए लोगों को बातों का जादूगर कहा जा सकता है इनमें वाक्पटुता का गूर्ण होता है ये लोगों को अपनी बातों के जाल में फसा कर अपना काम निकलवाना जानते हैं मगर इसके बाद भी ये धुर्ट लोगों को नहीं पहचान पाते हैं इस कारण इने जीवन में अपनों से ही धोका मिल जाता है साल के पहले माह में जन्में लोगों का दिन साफ होता है ये किसी की पृति अपने मन में द्वेश भाव नहीं रखते हैं मगर इनके चरितर पर यदि कोई सवाल खड़ा कर दे तो ये उसे बखसते भी नहीं है जिन्दगी जीने का इनका अलगी अंदाज है जन्वरी महा में पैदा होने वाले लोग अपनी लव लाइफ को लेकर काफी सीरियस रहते हैं ये अपने जीवन में जिसे एक बार जगह दे देते हैं फिर उसका साथ हमेशा निभाने के लिए तयार रहते हैं इस महा के लोग आदर्च शवे के मालिक होते हैं ये अपने ही काम पर कड़ी नजर रखते हैं और सुधार की गुझाइज भी रखते हैं इस महा में जन्म लेने वाले लोगों के दिल में फ्रेम भरा होता है ये काफी दयालू और परोपकारी सोभाव के होते हैं और जरूरत पढ़ने पर सामने वाले की मदद करने से पीछे नहीं हटते हैं ये परिवार, दोस्त और जीवन साती के साथ अपने रिष्टे निभाने के मामले में काफी वफदार होते हैं ये अपनों को धोगा देने के बारे में सोच भी नहीं सकते हैं जन्वरी महा में पैदा हुए लोग एडवेंचर्स होते हैं इन्हें नई जगे घूमना और एक्स्प्लोर करने का शौक होता है कोई इनसान पर्फेक्ट नहीं होता है और यही बात जन्वरी महा में पैदा होने वाले लोगों पर भी लागो होती है इनमें सबसे बड़ी खामी यह है कि यह कभी दूसरों के नजरिये को समझने की कोशिश नहीं करते हैं यह अपनी बात को लेकर जिद पर अड़े रहते हैं और कई बार स्वार्ती भी बन जाते हैं यह छोटी-छोटी बात पर भी भहस करने लग जाते हैं ये अपने इस आदत के कारण कई बार मजाग का पातर भी बन जाते हैं जन्वरी महा में जन्मी लोगों को नए-नए एक्सपेरिमेंट करना बहुत पसंद होता है यह लोग बहुत ज़ाद बाते करते हैं यह लोग आपको कभी भी बोर नहीं होने देते इन लोगों का एडवेंचर्स और मजा की अंदाज आपको हमेशा खुसी का एहसास कराता है जन्वरी में जन्मी लोग अपने निर्णों को लेकर बहुत इस्पश्ट होते हैं वह हमेशा सच बोलने में यकीन रखते हैं ये लोग एक बार जो निर्णा लेने का विचार बनाते हैं उसे पूरा भी करते हैं इस महीने में जन्मी लोग अपने पार्टनर पर भरोसा करने में थोड़ा समय लेते हैं लेकिन एक बार किसी से सच्चे दिल से प्यार करने और भरोसा करने के बाद वह सच्चे और बहुत अच्छे पार्टर साबित होते हैं हाला कि कई बार ये लोग ज़ाद भावोख हो जाते हैं लेकिन अपने गलतियों को सुईकार करके जीवन में आगे बढ़ने से कभी भी पीछे नहीं हटते हैं इस महीने में ज़न में लोग आजाद पंची की तरह होते हैं ये लोग कभी भी किसी के दबाव में नहीं रहते हैं ये लोग जीओ और जीने दो में यकीन रखते हैं इनके जीवन में किसी कभी दखा लिने पसंद नहीं होता है ये लोग अपनी भावनाओं पर काबो करना बखू भी जानते हैं साथ ही अपने जीवन को पॉजिटीव तरीके से जीने में यकीन रखते हैं चाहे दोस्ती हो या प्यार हर रिस्ते को इमानदारी से निभाते हैं और सामने वाले से भी यही उमीद करते हैं जन्वरी महाम में जन्मे लोगों का भागेशाली अंक 5, 3, 1, शुब रंग, गहरा नीला, हलका लाल, शुब दिन, गुरुवार, शुकरवार, और रवीवार, शुब रत्न, गोमेद, और ब्लूटुपस, राशी के अनुशार पहने तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, लाब और बैल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको मेरे चैनल पर आने वाले नई वीडियो के चानकारी मिलती रहे, साथ ही आप मुझे इंस्टाग्राम और फेस्टूप पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, और आप नाम से संबंधित सारी जानकारी दे जाएगी, घन्यवाद